गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, आज हम सी प्लस प्लस में एक कंस्ट्रक्शन constructor का प्रोग्राम पढ़ेंगे। तो उसके पहले आप डेस्कटॉप पे टर्बो सी प्लस प्लस को ओपन करिएगा, ठीक है। जैसे ही आप सी प्लस प्लस को ओपन कर लेंगे उसके बाद आप यहाँ पे ओपन में जाएंगे, ओपन में जाके कंस्ट्रक्ट को सिलेक्ट करेंगे। मेरा ऑलरेडी बना रखा है मैंने प्रोग्राम, अगर आप चाहें तो बना भी सकते हैं, तो आप टाइप कर लीजिएगा। और उसके बाद मैं ओपन पे जाके ओपन कर लिया, ठीक है, constructor का प्रोग्राम। यहाँ मैं इसको एंटर नीचे करती हूँ और यहाँ पे लिखती हूँ, एक कमेंट लाइन डाल देती हूँ, write a program to to call constructor. बहुत ही छोटा सा प्रोग्राम है। सबसे पहले क्या करेंगे, सी प्लस प्लस में हम पहले प्री प्रोसेसर हैश लगाएंगे, इंक्लूड करा देंगे, I O stream dot H लगा देंगे, hash include conio dot H लगा देंगे। क्लास टेस्ट नाम की क्लास बना ली, ठीक है। पब्लिक, पब्लिक क्योंकि अपन को constructor बनाना है, constructor एक ऐसा, constructor एक, constructor एक ऐसा ब्लॉक होता है जो क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते ही अपने आप कॉल हो जाता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे पब्लिक नाम का एक constructor बनाया, पब्लिक से डिफाइन कर दी क्योंकि हम कहीं भी यूज़ कर सकते हैं। टेस्ट नाम का एक constructor बनाया हमने, ठीक है। क्लास के नेम जैसा ही constructor होता है, सेम नाम के होते हैं क्लास और constructor, नेम सेम होता है, ठीक है। टेस्ट constructor बनाया हमने, फिर उसमें इंट में एन इक्वल्स टू टेन ले लिया, ठीक है। सी आउट में एन को प्रिंट कराने, बहुत छोटा सा प्रोग्राम है, ठीक है। तो सी आउट मतलब अपन सी आउट क्यों यूज़ करते हैं, किसी भी वेरिएबल को प्रिंट कराने के लिए। फिर हमने constructor को क्लोज कर दिया और उसके साथ ही हमने क्लास को भी क्लोज कर दिया। फिर वॉइड मेन फंक्शन बनाया, टेस्ट, टेस्ट हमारी क्लास का नाम है, क्लास के नाम का ऑब्जेक्ट बनाया हमने। किसी भी फंक्शन की कॉल, constructor की कॉलिंग यहाँ पे नहीं कराई है, सिर्फ क्लास का ऑब्जेक्ट बनाया है और गेट सी एच फंक्शन बना दिया है और उसके बाद करली ब्रेसेस क्लोज कर दिया है। अगर हम इस प्रोग्राम को कंपाइल करेंगे तो अल्ट एफ नाइन करेंगे तो देखो कंपाइल में नो एरर। अगर आप इसको रन कराएंगे तो देखो टेन वैल्यू को प्रिंट करा दिया। आप देख सकते हैं कि इसने जो वैल्यू प्रिंट करी है वो आपको टेन प्रिंट करा दिया है। हमने constructor के लिए कोई भी ऑब्जेक्ट नहीं बनाया था और आपने देखा किस तरीके से इसने constructor की वैल्यू को प्रिंट करा दिया। ठीक है, आपको समझ आया? तो constructor के लिए कोई भी ऑब्जेक्ट क्रिएट करने की ज़रूरत नहीं होती है। तो ये हमारा constructor का प्रोग्राम हुआ। अब हम आपको destructor का एक प्रोग्राम सिखा रहे हैं। ओपन पे गए और हमने यहाँ पे एक destructor का पहले से प्रोग्राम बना रखा है, तो destructor पर क्लिक किया और ओपन कर लिया। ठीक है, हमने सेम किया है। ठीक है, यहाँ पे देखो constructor के लिए हम सिंपल क्लास का नेम और फंक्शन बना देते हैं, और जब हम उसकी बात करते हैं destructor की, तो destructor का जो शो करने, destructor क्या करता है, मेमोरी को डी अलोकेट करता है। ठीक है, constructor उस मैम उस वेरिएबल के लिए मेमोरी अलोकेट करता है और destructor उस मेमोरी को डी अलोकेट करता है। ठीक है, तो हम यहाँ पे सेम करेंगे। यहाँ पे ऊपर एक प्रोग्राम का नाम लिख देते हैं पहले। ठीक है, आप ऊपर आ जाइए, यहाँ पे लिखिए write a program to destructor. ठीक है, सबसे पहले hash include I O stream dot H लगाया, फिर हमने लगाया hash include conio dot H class test int n. ठीक है, फिर पब्लिक बनाया फंक्शन, पब्लिक नाम का एक मेंबर फंक्शन बनाया, उसके मेंबर फंक्शन से हमने उसके अंदर एक constructor बनाया टेक्स्ट नाम का, एन इक्वल्स टू टेन दे दिया और सी आउट से उसको प्रिंट करा दिया। और हमारा एक destructor बनाया, उसको टिल्ड साइन से destructor को शो करते हैं तो टिल्ड टैट फंक्शन, और हमने एक मैसेज प्रिंट कराया ऑब्जेक्ट डिस्ट्रॉयड। इससे हमारा ऑब्जेक्ट की जो मेमोरी होगी वो डिस्ट्रॉय हो जाएगी। और हमने वॉइड मेन फंक्शन में क्या किया, उसका वो उसको क्लास का एक ऑब्जेक्ट बनाया, ना हमने destructor को कॉल कराया ना constructor को कॉल कराया। ठीक है, अगर आ, अब आप चाहें तो इसको रन करा के देख सकते हैं। Control alt F nine no errors, फिर कंट्रोल एफ नाइन, देखिए ऑब्जेक्ट मेमोरी is, अगर हम इसको इस तरीके से आपका destructor का प्रोग्राम बन चुका है। आप एक काम करिए, यहाँ पे इंट एन को यहाँ ना डिफाइन करते हुए बैक स्पेस लगा के यहाँ पे कर दीजिए int N, I N T, ठीक है। अब कंट्रोल एफ नाइन कर दीजिए। ठीक है, इस तरीके से आपका एक destructor और constructor का प्रोग्राम बन चुका है। Thank you.